स्टूडेंट्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। चलिए बच्चों, आज हम सभी सॉल्व करते हैं क्लास थ्री की worksheet, week second, subject maths and the topic is shapes and symmetrics symmetries. तो चलिए बच्चों देखते हैं, हम क्वेश्चन की हेल्प से समझते हैं। Question number one is encircle the figure which can be divided into two symmetrical figures. बच्चों सिमेट्रिकल फिगर मीन्स क्या होता है? When the shape और when anything is same on the both side, जब वो दोनों तरफ एक जैसी होती है उसको हम सिमेट्रिकल फिगर बोलते हैं, ठीक है। लाइक like जैसे कि ये एक स्क्वायर है, ठीक है, इसकी दोनों साइड सेम है, इन देखिए ये इक्वल है, तो ये हमारा सिमेट्रिकल फिगर होता है, ठीक है। देखिए बच्चों, अपने इसमें बोला गया encircle the figure which can be divided into two symmetrical figures. तो देखिए बच्चों, हनी बी, हनी बी मतलब मधुमक्खी को हम बीच में से डिवाइड करेंगे तो ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट सेम होगा, बिल्कुल होगा, इसे हम सर्कल करेंगे। क्लाउड, क्लाउड का भी हम ये पार्ट देखिए, ये वाला और ये वाला दोनों साइड सेम है, जी नहीं, ये हमारा नहीं होगा। अम्ब्रेला, अम्ब्रेला को अगर हम टू पार्ट्स में डिवाइड करते हैं तो ये भी नहीं होगा। एंड बटरफ्लाई, बटरफ्लाई को हम टू पार्ट में डिवाइड करते हैं तो ये हमारा होगा। ओके, आया सभी को समझ में? चलिए बच्चों, next question is draw the line of symmetry in each of the following figure. अब देखिए बच्चों, आपको दोनों, आपको सिमेट्रिकल फिगर्स, सिमेट्रिकल लाइंस आपको ड्रॉ करके इनको इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करना है। तो बच्चों आप एट में कहाँ ड्रॉ करेंगे? मिडल में, एच में like this, triangle like this and scale like this. Okay, इस तरह से आप इनमें लाइन ड्रॉ करके और इसे सिमेट्रिक फिगर बनाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए बच्चों, आपको क्वेश्चन नंबर थ्री में पूछा गया है encircle the mirror image. Mirror image आप सभी को बतानी है। तो बच्चों हमारा सी, अगर ये हमारा जैसा हम देखते हैं वैसा इमेज है, अगर इसे हम मिरर में देखेंगे तो मिरर इमेज इसका क्या होगा, इसका जस्ट अपोजिट, तो ये हमारा सही है। क्यू, क्यू को हम रियल में ऐसे देखेंगे और अगर इसको हम मिरर में करेंगे तो ये होगा, ये हमारा रॉन्ग है। एरो, एरो भी रॉन्ग है and this one is also wrong. Okay, तो राइट होगा हमारा only C. Question number four देखिए, complete the following symmetrical figures. आपको बच्चों सिमेट्रिकल फिगर्स कंप्लीट करने हैं। तो देखिए बच्चों, इस तरह से आपको मैंने अभी बताया सिमेट्रिकल फिगर्स क्या होते हैं, जिनके बोथ साइड इक्वल होते हैं, ठीक है। इस तरह से आप बनाएंगे।
ठीक है, सभी को आया समझ में? बच्चों देखिए आप सभी इसको इस तरह से बना करके कंप्लीट करेंगे। आया सभी को समझ में किस तरह से आपको करना है? ठीक है, इस तरह से आपको कंप्लीट करना है। नेक्स्ट इज, यही है हमारा figure and the last one figure is this. Okay, सभी को आया समझ में? चलिए next is life skill billing. बच्चों एक बिल कैसे तैयार किया जाता है आप सभी को पता होना चाहिए। You visited a self-service store. Given below are the rate of different thing in the store. बच्चों आप एक स्टोर में गए, वहाँ पे आपने बहुत सारी चीज़ें देखी, ठीक है। तो बच्चों यहाँ देखिए कुछ चीज़ें दी गई हैं, लाइक फर्स्ट वन आपकी बॉल है, देन आपकी नोटबुक है, देन आपका बनाना है, देन टॉफ़ी, देन पेन्स। इनका रेट दिया गया है आपको। एक जो चीज़ है उसकी रेट देखिए, एक बॉल के फिफ्टीन, एक नोटबुक के ट्वेंटी फाइव, एक बनाना की थ्री रुपीज़ फिफ्टी पैसा, टॉफ़ी की है फिफ्टी पैसा, पेन्स की है टेन रुपीज़ ईच। अब बच्चों देखिए आपको you purchase four pen, six toffees, two balls and four bananas. Now you make a cash memo for the thing you bought in format given below. बच्चों अब आपको देखिए बिल तैयार करना है। पेन आपने लिया, पेन है टेन का, टॉफ़ी है फिफ्टी पैसे की, बॉल है फिफ्टीन रुपीज़ की एंड बनाना है थ्री रुपीज़ फिफ्टी पैसे की, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले है बच्चों पेन।
कितने लिए? Four. Rate पर आइटम टेन, ठीक है, कितना हो गया? Forty rupees. Then toffees fifty paisa each, कितनी ली? सिक्स, ये हो गए हमारे थ्री रुपीज़। देन हमने ली बॉल्स, बॉल्स कितने किए? Fifteen rupees, each ball thirty rupees, sorry कितनी ली हमने, कितनी ली बच्चों? टू बॉल्स ली, कितने रुपए की है? फिफ्टीन की, थर्टी रुपीज़ टोटल। लास्ट हमने क्या लिया? बनाना, कितने लिए? Four, and each banana is of three rupees fifty paisa, ये हो गया हमारे फोर्टीन रुपीज़, ठीक है। आया सभी को समझ में? तो ये हमारा टोटल कितना हो जाएगा बच्चों? तो देखिए बच्चों, पेन फोर लिए हमने ten rupees each, forty rupees, toffee six ली फिफ्टी पैसा ईच थ्री रुपीज़, बॉल्स हमने टू ली fifteen rupees each thirty rupees, banana हमने फोर लिए थ्री पॉइंट फाइव ज़ीरो ईच, तो ये हुआ हमारा टोटल फोर्टीन रुपीज़। और टोटल हमें कितना पे करना पड़ा? एटी सेवन रुपीज़ हमें टोटल इनको पे करना पड़ा। सभी को समझ में आया बच्चों अच्छे से? बच्चों देखिए, आप सभी वीडियो को ध्यान से देखिए और समझिए और अपनी वर्कशीट को सॉल्व कीजिए। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि आपको मेरा वीडियो कैसा लगा। थैंक यू बच्चों।